पहला प्रश्ण है कांडला पत्तन कहां परिस्थित है आपके सामने चार बिकल्प हैं सही उत्तर आपको बताना होगा प्रश्ण ध्यान से सुनिएगा कांडला पत्तन कहां परिस्थित है इसमें जो सही उत्तर है वो एवाला है क्योंकि या कच्छी की खाडी के पास इस्तित से किस नाम से जाना जाता है तो यह जो है सुंदर वन डेल्टा की नाम से जाना जाता है इसे लिए डी वाला बिकल्ब जो होगा बिलकुछ सही उत्तर होगा इसको ध्यान रखेगा इस प्रश्ण में अगला प्रश्ण है निमलिखित में से कौन बायोस्पेर रीजर्व या चो प्रश्ण है विलकुछ सही होगा काजी रंगा निमलिखित में से कौन बायोस्पेर सुरत्षी जीव मंडल नहीं है इसलिए दी वाला किकल्ब जो होगा बिलकुछ सही होगा अगला प्रश्ण है बेद्र मेंक सहायक नधी हो है डी वाला क्योंकि लूनी इन सब मेसे जो तीनों नदियों की नाम दिये गए हैं इसमें से किसी की सहायग नदी नहीं है अगला प्रशन है इन में सबसे अधिक वर्षा कहां होती है आपके सामने चार बिकल्प है कभी-कभी गलती कर देते हैं इसमें जैसे हम लोग मेघा सबसे अधिक वर्षा कहां होती है उस अस्थान का नाम आपको बताना है तो इसमें जो आप सी वाला भी कल्प देख रहे हैं बिल्कु सही होगा क्योंकि भारत में सरबादिक वर्षा मासिन राम जो कि मेघाले में है यहां पे होती है इसको ध्यान रखिएगा अगला किस नाम से परसिद्ध है इसके चारो भी कल्प आप देख लीजिए और जो सही उत्तर है उसमें आप सी वाला भी कल्प लगाईएगा क्योंकि इसको किस नाम से वहां जाना जाता है सागर माथा के नाम से जाना जाता है इसको ध्यान रखिएगा आप सागर माथा अगला प बड़ा सम्मिधान है विश्व का सबसे बड़ा सम्मिधान है ये इसकी सबसे बड़ी विशेष्टा है इसको ध्यान रखिएगा अगला प्रशन है सम्मिधान के किस अनुच्छेद में यह वांडित है कि प्रतेग व्यक्ति-धार्मिक विश्वास और उसके अनुरूप आच च्छेद 25 दिया गया, 60 दिया गया, 105 और 130 दिया गया, तो हम आपको बता देते हैं, अनुच्षेद 25 से 28 तक धार्मिक स्वतंतता का अधिकार दिया गया है, उसमें वाडित है, तो इन में जो सही उत्तर होगा, इस प्रश्ण के लिए जो सही उत्तर होगा, वो एवाला होगा अनुच्छेद 25 के अंतर गत्माडित है अगला प्रश्ण है भारतिय सम्मिधान के किस अनुच्छेद में गो हत्या पर प्रत्वन लगाया गया है आपके सामने इसमें भी चार बिकल्प दिया गया है देखे जैसे ये सम्मिधान में ही दिया गया है लेकिन कुछ सरकार ऐसी ह कि अपने नाम का डंका पीड़ती है कि हम रोक लगा रहे हैं तो यह सम्मिधान अधिकार देता है कि गव हत्या पर रोक लगाया जाए सत्यता तो यह है कि अनुच्छेद पहले तो इसका उत्तर देख लीजिए यह किसमें है अनुच्छेद 49 जो होगा इस प्रसने के लिए बिल्कु सही उत्तर होगा क्योंकि अनुच्छेद 49 में लिखा है कि राजसरकार दुधारू और भारवाहक पस्मों की हत्या पर रोक लगाये यह चीछ जो है उसमें लिखा गया है और उसके बिकास और समवर्धन के लिए कारे करे देखिए बहुत सारे लोन भी देते हैं स सांती को सर्बोत्तम रूप में पाया जा सकता है किसको कायम करके सांती को सर्बोत्तम रूप में पाया जा सकता है सुतंतता को समानता को न्याय को या फिर सभी को तो इसमें तो सभी को अगर आप लगाएंगे तब सही उत्तर होगा नहीं तो गलत कर देंगे इसमें सुतंत 143 में भारत के किस राज्य में भायानक अकाल पड़ा था ओडिशा, बिहार, बंगाल या फिर राजस्थान चारो विकल्प में से जो सही उत्तर है वो आपका सी वाला है क्योंकि बंगाल में भायानक अकाल पड़ा था इसको ध्यान रखेंगे आप अगला प्रस्थन है यदि धन बहुत अधिक हो और माल बहुत कम हो तो वह इस्थिति क्या होती है आपको बताना है यदि धन बहुत अधिक हो और माल बहुत कम हो तो वह इस्थिति कौन सी होती है तो वह होती है मुद्रा इस्थित इसलिए इसमे मुद्रा स्पीत का तातपर है इसमें आप देख सकते हैं मुद्रा स्पीत का तातपर क्या है चारो विकल्प आप देख लिया करिए आसानी से ताकि आप समझ सकें इसका मतलब क्या है तो देखे इसमें जो चारो विकल्प दिये गये हैं जो सही उत्तर आपको लगे वो आपक केंद्र और राजी के बीच कुछ कर संसाधनों के वित्तिय वित्रण का निप्तारा निमलिकित में से किसके द्वारा किया जाता है इसमें आपका तीसरा विकल्ब बिल्कुछ सही होगा तीसरे में क्या दिया गए वित्य आयोग बित्य आयोग ही केंद्र और राजी के बीच कर संसाधनों का बटवारा करता है इसलिए यही विकल्ब जो होगा बिल्कुर सही होगा अगला प्रशन है राष्ट्रिय क्रिसी और ग्रामीड विकास बैंक के अस्थापना किस पंचवर्षी योजना की आधी में की गई थी इसमें जो सही उतर है वो आपका सी वाला है खाट विकणा के अन्तरगत की गई थी नाबाड की अस्थापना चटी पंचवर्षी योजना में की गई थी और यह कब की गई थी 12 जुलाई 1982 12 जुलाई 1982 यह इस सन में की गई थी इस तारीक पे की गई थी इसको ध्यान रखिएगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और सेयर जरूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि इसी तरीके से हम हर दिन आपके लिए क्वेश्चन का सेट लेकर आते रहेंगे इसमें सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट ही मिलेंगे आपको धन्यवाद